Hello and welcome to the next session. इस सेशन में हम लोग इस कार्बोरेटर बॉडी को कंप्लीट करने वाले हैं। ये देख लीजिए, देखने में लगेगा यार इसको बनाया कैसे गया है, सो don't worry. ये देख लीजिए इसका ड्राइंग है, आप अगर गौर से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। तो सबसे पहले हम लोग इस पोर्शन को बनाएंगे, ये आप देख सकते हो ये वाला पोर्शन। फिर हम लोग इसको बनाएंगे, है ना। फिर हम लोगों ने इसको बनाया। फिर जो भी कटआउट किए गए हैं, जैसे कि ये हो गया, ये हो गया, और यहाँ जो है ये कटआउट किए गए हैं। उसके बाद हमने फिलेट्स डाले हैं, उसके बाद हमने होल्स वगैरह डाले हैं। ये देख लीजिए होल्स वगैरह है। यहाँ पर देखेंगे तो आपको ब्रिटिश स्टैंडर्ड का भी होल दिया हुआ है, तो वो कैसे यूज करना है ये भी आपको पता चल जाएगा। समझ में आई बात? तो गौर से देखो इस ड्राइंग को। ड्राइंग देखने में थोड़ा टफ लगेगा, लेकिन आप मेरे प्रोसेस को फॉलो कीजिए, आपको कोई परेशानी नहीं आएगी। स्पेस करके आइसोमेट्रिक ले लेते हैं, यहाँ से सेक्शन करके चेक कीजिए। ये देख लीजिए इसका सेक्शन फ्रंट व्यू, यहाँ से आप देख सकते हो। अच्छा, यहाँ पर ये दिया हुआ है तो इसको भी देख लेते हैं। इसको ऑफ करेंगे, ये प्लेन लिया मैंने, इसको क्लिक किया, ये ऐसा हो रहा है। हम इसको फ्लिप कर सकते हैं इस तरह से। ओके कर देते हैं, स्पेस करेंगे, नॉर्मल करेंगे, या तो आप लेफ्ट साइड ले सकते हो। सी, ये देखो यही ड्राइंग दिया हुआ है और इसके हिसाब से हमने इसको बनाया। तो जो भी ड्राइंग है उसके हिसाब से हमें काम करना होगा, याद रखिए, गलती नहीं कर सकते। मैकेनिकल वाले गलती करेंगे तो बड़ा नुकसान हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ड्राइंग को प्रॉपरली पहले रीड करना है, उसके बाद ही बनाना स्टार्ट करना है। तो चलो इस सेशन को हम स्टार्ट करेंगे। एक एक स्टेप को आपको गौर से देखना है और फिर लेक्चर खत्म होने के बाद प्रैक्टिस करनी है। ओके, चलो I hope ये आपको समझ में आएगा, ठीक है। इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा SolidWorks full premium course के बारे में बताना चाहता हूं। इस कोर्स को अच्छे से कंप्लीट करने के बाद आप एक मैकेनिकल डिजाइन इंजीनियर बन सकते हो और किसी भी कंपनी में आप एक एज ए डिजाइन इंजीनियर काम कर सकते हो। याद रखिए, मैंने इस कोर्स में 300 से ज्यादा लेक्चर्स दिए हैं। सारे लेक्चर्स को प्रॉपरली स्टडी करनी होगी आपको, और जो भी असाइनमेंट्स मैंने प्रैक्टिस करवाया है हर एक चैप्टर के बाद में वो भी आपको बनाना होगा। मैंने इस कोर्स के साथ में बुक और प्रैक्टिस असाइनमेंट्स दे दिया है, ठीक है। कोर्स के लास्ट में मैंने इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट्स भी करवाए हैं, वो भी आपको कंप्लीट करनी होगी। कभी कोई परेशानी आती है या कोई डाउट पूछना होगा तो डायरेक्ट मुझसे बात कीजिए। हमने सारे कोर्स में 1-to-1 doubt clearing sessions रखे हैं। कोर्स कंप्लीट होने के बाद आपको सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। मैंने डिजिटल कैड ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप अभी इंस्टॉल कीजिए और खुद देखिए कि किस क्वालिटी का कंटेंट है हमारे सारे कोर्सेज का। तो चलिए हम लोग अभी इस सेशन को कंप्लीट करते हैं। ओके, तो चलिए गौर से देखते हैं इस ड्राइंग को। सबसे पहले तो हम यहाँ से इसकी शुरुआत करेंगे, इसका आधा पोर्शन बना के हम इसको रिवॉल्व करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम इस पोर्शन को बनाएंगे, उसके बाद ये बीच वाला जो दिया हुआ है इसका डिजाइन करेंगे। Don't worry, step by step आप फॉलो करते जाइए, आपको सब कुछ समझ में आता चला जाएगा, ठीक है। बिल्कुल आसान सा है, बस देखने में थोड़ा सा लगेगा टफ, बट अगर आप रेगुलर प्रैक्टिस में रहेंगे तो कोई इशू नहीं आएगी, ठीक है। तो चलो एक एक मिनट को जरा गौर से देखो, एक एक स्टेप को जरा गौर से देखो। ओके, एक नया फाइल ले लेते हैं, पार्ट लिया, then okay. यहां से हम स्केच में जाते हैं, ये लिया स्केच और फ्रंट प्लेन। एज यूजुअल हमें एक वर्टिकल सेंटर लाइन और हॉरिजॉन्टल सेंटर लाइन लेना होगा। Okay, close it. यहां से मैं रिलेशन को ऑफ कर देता हूं, ऑल्ट और टैब। अब जरा इस पोर्शन को गौर से देखिए, आधा बनाना है हम लोगों को, ठीक है। यहाँ का डिटेलिंग देख लो, वाई दिया हुआ है और इसका डायमेंशन आपको इधर मिलेगा। ये देखो डिटेल वाई लिखा हुआ है, तो यहाँ से हमें शुरुआत करनी होगी, ठीक है। ये उसका ओरिजिन है, सेंटर पॉइंट हमारा ये रहेगा, यानी ये जो है ना वो ये पोर्शन है, ये वाला पॉइंट। नीचे से नहीं शुरुआत करनी है, ओरिजिन ये रहेगा हमारा, है ना। आपको काम करने में आसानी होगी। ये देख लो, यहाँ से दिया हुआ है रेफरेंस, यहाँ से भी दिया हुआ है, तो इसलिए ये हमारा ओरिजिन मान के चलना पड़ेगा। चलिए फिर शुरुआत करेंगे। एक फाइल लाइन लेते हैं मिड पॉइंट, यहाँ से हम शुरुआत करते हैं इस तरह से, या तो एक ही साइड लेंगे तो भी चलेगा, कोई ज़रूरी नहीं मिड पॉइंट लेना। यहाँ से मैंने ऐसा लिया, फिर आप ऐसे ले लो, फिर ऐसा, फिर ऊपर चले जाओ, ऐसा ऐसा ऐसा, इस तरह से लेना है। उसके बाद फिर से हम अंदर चले आते हैं, उसके बाद फिर स्ट्रेट नीचे, फिर थोड़ा टेपर, फिर ऐसा लेंगे, फिर ऐसा लेंगे और ऐसा लेंगे, ठीक है। राइट क्लिक करके सेलेक्ट कर दो। ये देखिए मैंने फ्री स्टाइल प्रोफाइल बना लिया है। अब हम इसमें प्रॉपर डायमेंशंस डालेंगे, स्मार्ट डायमेंशन। अभी देखिए यहाँ पर ज़रा जूम कीजिए, ये देखो मेरा कितने का है 16, ये मेरा 24, मतलब यहाँ से यहाँ तक हम लोग लेने वाले हैं 16, 16, और फिर यहाँ से यहाँ तक लेने वाले हैं 24, गुड। उसके बाद देखिए इसकी हाइट टोटल है 14, मतलब इसकी जो हाइट रहेगी वो 14 की रहेगी। ओके, चलो अब यहाँ का काम खत्म हो गया। अब जरा इधर की बात कर लेते हैं। ये देखो ओरिजिन से यहाँ तक हमने 30, ये रहा हमारा ओरिजिन से नीचे तक, मतलब इस लाइन से यहाँ तक हमें 30 लेना होगा।
हमें जो भी डायमेंशंस डालने हैं ज़रा केयरफुली डालिएगा। इसकी थिकनेस देखिए 6 mm, मतलब यहाँ से यहाँ हम 6 का लेंगे, गुड। और यहाँ से यहाँ भी 6 का है, मतलब ये जो लाइन है उसका भी हमें 6 ही लेना है, गुड। अगला क्या है सो देखिए, अगला यहाँ पर हमारा G3/4, यह स्टैंडर्ड है, बट थ्रेडिंग डालते समय हम डालेंगे। मेजर डायमीटर 26.441, तो मैं यहाँ से लेता हूँ, ये लिया 26.441, कुछ इस तरह से मैंने ले लिया। अगला क्या है बॉस, ये देख लीजिए, यहाँ से यहाँ तक हमें 20 लेना है, मतलब इधर से लेकर के यहाँ तक हमें 20 लेना है। ओके, ये जो टेपर लिया गया है तो मैं यहाँ पर 60 डिग्री इसका भी डाल देता हूँ, मतलब एक साइड हम 30 का ले सकते हैं, 30 डिग्री। ये कुछ ज़्यादा ही कम हो गया, मुझे लगता है 60 लेना होगा, 120 का लिया होगा तो 60 का लेना पड़ेगा। ऐसे यहाँ दिखाया नहीं है कितना, बस ये टेपर ले लिया है, तो मुझे लगता है 120 का ही होगा, ठीक है ना। चलिए तो यहाँ पर हम एज्यूम कर लेते हैं, ठीक। ये जो कटआउट है वो 60 का दिया हुआ है, नो इशू। चलिए इतना तो हमारा काम हो चुका है। अब अगला स्टेप क्या है, तो ज़रा गौर से देखिएगा, ये जो है ना, ये किसके बराबर है कुछ पता नहीं चल रहा, मुझे लगता है इसके बराबर ही है। ये देखो 16 दिया हुआ है, ठीक है ना। ऊपर वाले यहाँ का भी हमने 16 लिया है, यहाँ से देखिए इधर का भी 16 दिया है। तो आप क्या कर सकते हैं, ये देखो मेरा फ्री है, इसको पकड़िए और इसको पकड़िए, यहाँ से वर्टिकली अलाइन कर दीजिए। ये देखो 16 का हो गया। अच्छा, आपको अगर गंदा दिख रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, प्रिसीजन को हटा सकते हो, एडिट डॉक्यूमेंट यूनिट्स, और यहाँ पर जाके हम इसको नन कर लेते हैं, ठीक है, ओके। तो नीट एंड क्लीन दिखेगा। अब ऊपर वाला डायमेंशन डालते हैं, तो यहाँ से देख लीजिए नीचे से लेकर के एग्जैक्टली हाइट 80 दिया हुआ है, मतलब यहाँ से हमें यहाँ तक 80 लेना होगा, गुड। उसके बाद ये देखो 8 का है, 8 ले लेते हैं, ओके। ये बाहर वाले का देखिए डायमीटर, मतलब यहां से यहां तक हमें 80 लेना है, 80 mm का। और ये देखिए हमारा 68 का है, मतलब अंदर वाला जो है हमारा 68 का रहेगा, याद से 68 लीजिएगा, गुड। अब ये देखो 86 का डायमीटर नीचे दिया हुआ है, मतलब क्या, इसको यहां तक लेना है 86।
ये देखो मेरा पहला प्रोफाइल बनके तैयार हो गया। तो पहले हम लोग मटेरियल को ऐड करने वाले जितने भी फीचर्स हैं वो सब बनाएंगे, फिर मटेरियल रिमूव करने वाले। तो ये आधा पोर्शन हमने बना दिया, ये कट हम बाद में क्रिएट करेंगे, ठीक है। पहले हमने ऐड मटेरियल क्रिएट कर लेना है, उसके बाद रिमूव का काम करेंगे। तो आधा तो काम हो गया बॉस, अभी बाकी कुछ नहीं बचा। आप इसको फिनिश कीजिए, स्पेस कीजिए, आइसोमेट्रिक, और यहाँ फीचर में जाके रिवॉल्व कीजिए, और ये रहेगा मेरा vertical centre line. Okay, see ये हमारा फर्स्ट फीचर बन चुका है, प्लेन वाइट, और यहाँ से जो लगता है आप ले लीजिए। सी इस तरह से फिलेट वगैरह हम लास्ट में डालेंगे, वही ऐसा ही स्टेप हमें फॉलो करना है। आप चाहो तो इसको सेव कर सकते हो। ये पहले तो हमने बना दिया है, बट इसको मैं इस नाम से रिप्लेस कर लेता हूं, ठीक है। ओके, तो ये हो चुका हमारा। अब दूसरा स्टेप है ये बनाना, ये पोर्शन बनाना। इधर सेक्शन भी दिया हुआ है, बिल्कुल आसान है। अगर आप मेरे तरीके को फॉलो करते हो तो आपको कोई परेशानी नहीं आने वाली है, ठीक है। ये देखिए ब्रोकन आउट करके पूरा डिटेल्स हमें बताया गया है, सो नथिंग टू वरी। अब देखिए इसके सेंटर से इसके सेंटर के बीच का डिस्टेंस कितना है, 85 का है, है ना। तो हम लोग पहले तो फ्रंट प्लेन लेंगे, स्केच में जाएंगे और यहाँ से सेंटर लाइंस लेते हैं कुछ, एक ये हो गया, दूसरा ये हो गया और तीसरा ये हो गया। राइट क्लिक करके सेलेक्ट, और इनके बीच का डिस्टेंस हमें 85 डालनी है, तो आप इसको और इसको डाल के 85 कर दीजिए, ठीक है। ओके, now देखिए इसका डिज़ाइन मैंने जैसे कि 3D model में दिखाया आपको, ये कुछ ऐसा और ऐसा आया है। तो हम क्या कर सकते हैं, इसको पहले स्वीप कर लेंगे, उसके बाद बाकी का जो काम है वो करेंगे। तो उसके लिए हमें प्रोफाइल बनाना होगा। सबसे पहले मैं यहाँ से यहाँ तक एक लाइन लेता हूँ और यहाँ भी इस तरह से। अब टोटल हाइट इसकी देखिए, ये देखो, मतलब प्लेन से, मतलब यहाँ ओरिजिन से ऊपर 125 लिया गया है, मतलब यहाँ से यहाँ तक 125 लेना है। पहला काम हो गया। उसके बाद देख लीजिए सेंटर से इसका डिस्टेंस कितना दिया हुआ है, यहाँ तक 33 का, तो आपको ये भी 33 लेना होगा। बस ये मेरा दूसरा फीचर बनने वाला है। अभी आप इसको फिनिश कीजिए। ये देखिए हमारा एक प्रोफाइल तैयार है। अभी आप इसको सेलेक्ट कीजिए और ये रहेगा मेरा स्वैप्ड बॉस बेस। यहाँ से सर्कुलर में जाइए और सर्कुलर में देखिएगा, ये देखो बाहर वाला कितना दिया हुआ है, 44। तो आपको यहाँ डायमीटर 44 डालना होगा, then okay.
ये देखिए दूसरा काम हमारा हो चुका है। अब इसमें एक और काम हमें करना होगा। ये देखो नीचे ये डिजाइन हमें करना होगा ऊपर में, मतलब इसके टॉप में, समझे? कोई इशू नहीं, आप इसको सेलेक्ट कीजिए, स्केच में जाइए, नो प्रॉब्लम। और यहाँ पर भी हम लोगों को क्या करना होगा, एक हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल सेंटर लाइन लेना होगा इस तरह से। और यहाँ सेंटर से मैं एक ले लेता हूँ इस तरह से, राइट क्लिक करके सेलेक्ट। काम आसान है, अगर आप प्रोसेस से चलेंगे तो आपको कोई परेशानी नहीं आएगी। यहाँ सेंटर दिख रहा है, यहाँ से मैं एक बड़ा सर्कल ले लेता हूँ, यहाँ पर भी एक सर्कल ले लेता हूँ और इस सर्कल को हम मिरर कर लेंगे, ठीक है, कुछ इस तरह से। ओके, अब देखिए यहाँ पर ज़रा जूम कीजिए, इसका रेडियस दिया हुआ है कितना, 26, मतलब डायमीटर 52 हो जाएगा। यहाँ आपको 52 ले लेना है और दोनों के बीच का डिस्टेंस 76 का है, मतलब इस सर्कल और इस सर्कल के सेंटर के बीच का डिस्टेंस 76 का ले लेना है। ओके, और ये मेरा R12 मतलब 12 है, मतलब डायमीटर इसका 24 हो जाएगा। ओके, स्केप करेंगे, लाइन ले लेते हैं। यहां से हमें दोनों सर्कल के टेंजेंट में एक लाइन ले लेनी है, राइट क्लिक करके सेलेक्ट। और पहले से ही हमारा टेंजेंट हो चुका था। मिरर, सेलेक्ट this line, यहां से आप इधर ले लो एंड then okay कर दो। फिर से मैं मिरर लेता हूं, इस लाइन और इस लाइन को सेलेक्ट करूंगा, mirror about this horizontal centre line, then okay. अब यहां ट्रिम कर लेते हैं, कुछ इस तरह से ट्रिम कर लीजिए। ओके, अब यहाँ पर देखिएगा तो आपको एक सर्कल दिखाई दे रहा है, यानी होल है ना, 12.5 का। ये रहा हमारा, दो होल्स हैं, 12.5 डायमीटर। मैं यहाँ पर ले ही लेता हूँ 12.5 डायमीटर, एक हो गया, ये दूसरा हो गया। दोनों को हम इक्वल कर लेंगे, कंट्रोल प्रेस करके सेलेक्ट करके इक्वल कीजिए और यहाँ से आपको 12.5 ले लेना है, ठीक है। आप स्टैंडर्ड होल भी ले सकते हो बट उसकी ज़रूरत नहीं है क्योंकि स्टैंडर्ड यहाँ नहीं लिया गया है, सिर्फ होल ही तो लेना है। ये हमारा काम हो चुका है। Then finish करेंगे, स्पेस एंड आइसोमेट्रिक, और 125 से नीचे लेना है हम लोगों को। ये दिख रहा है 12 है ना, तो आपको एक्सट्रूजन करना है 12 में, ऊपर नहीं चाहिए, फ्लिप करके नीचे ले लो और यहाँ आपको 12 डाल देना है, then okay कर दीजिए। <clears throat> सी, ये हमारा दूसरा मेजर फीचर बनके तैयार है। अभी तीसरा जो है रिब, यानी जो इन दोनों को कनेक्ट कर रहा है, यानी ये डिजाइन को जरा गौर से देखिए इसको, समझे? तो इसके लिए हमें एक काम और करना होगा। ये देखिए इधर सेंटर से हमें 18 लेके जाना है और इस साइड भी टच किया गया है, ठीक है। तो चलिए नो प्रॉब्लम, दिखाता हूं कैसे करना है। सो सबसे पहले आप इस फ्रंट प्लेन को, सॉरी राइट प्लेन को लो और यहां आपको प्लेन लेना है और आप ऑफसेट कर दो, और डिस्टेंस कितना है 85 का, 85 ले लिया। और फ्लिप नॉर्मल आप कर सकते हो, बट इधर ही रहने दो, कोई प्रॉब्लम नहीं इसमें। एंड then okay कर देता हूँ, ठीक है। अब हम लोग क्या करने वाले सो देख लीजिए। हम लोगों को ना यहाँ पे ज़रा ध्यान से देखना होगा, ये हिडन में दिख रहा है बट मैं बताता हूँ कैसे करना है। सो आप इस प्लेन को सिलेक्ट कर लो, स्केच में चले जाओ डायरेक्ट। यहाँ से हम अगेन सेंटर लाइंस ले लेते हैं। हर एक ऑब्जेक्ट का डिज़ाइनिंग टेक्निक होता है, ये सब प्रैक्टिस से आएगी, ठीक है। जिसने भी प्रीमियम कोर्सेज लिए उन लोगों की तो सब कुछ क्लियर हो गया। ये देखो यहीं से शुरुआत किया गया है, तो यहाँ हम लोग क्या करेंगे, मिड पॉइंट ले लेते हैं इधर से कुछ इस तरह से, ऐसा ऐसा ऐसा, और आप आर्क ले सकते हो कुछ इस तरह से, और यहाँ ऐसा ऐसा, और यहाँ से ऐसा कर दो। और इसको यार हम क्या कर देते हैं, सबसे पहले तो इसको इसके साथ कोइंसिडेंट कर दो, और इसको इसके साथ कोइंसिडेंट कर दो, ठीक है। डायमेंशन, अभी इसकी थिकनेस कितनी है यहां पर दिया हुआ, ये देखो ये 8 थिक, तो आपको ये 8 डालनी है, गुड। उसके बाद ये देखो यहाँ रेडियस 8 का है, मतलब इसका जो रेडियस रहेगा वो 8 रहेगा, ओके। Now यहां से यहां तक की हाइट कितनी है, तो आपको ये दिख रहा है, आपको ये सेंटर से लेकर के ऊपर तक 9 का, मतलब यहां से लेकर के यहां तक आपको 9 लेनी है, ओके। और इसको और इसको पकड़ के आप हॉरिजॉन्टली अलाइन कर दो। और क्या है ये देख लीजिए, सेंटर से यहां तक, मतलब इसके सेंटर तक की हाइट कितनी दी हुई है 24। ये 26 होल का है, ये जो होल दिख रहा है यहां वाले होल का है, तो उसको हमें नहीं लेना है अभी, ये 24 लेना है, समझे। इस आर्क का सेंटर और ये जो छोटा वाला होल है इसका सेंटर तक लेना है, मतलब आपको यहां से यहां तक 24 लेना पड़ेगा। बस इतना काफी है हमारे लिए फिलहाल। फिलेट वगैरह हम लास्ट में करने वाले हैं, तो अभी फिलहाल तो हम इतना ही रखेंगे। एंड then आपको फिनिश कर लेना है, स्पेस एंड आइसोमेट्रिक। अब क्योंकि मैंने यहां से स्केच बनाया है तो ये देखिए इधर हमें 18 जाना है और इधर अप टू नेक्स्ट कर देंगे, हो जाएगा काम। ये लिया मैंने एक्सट्रूजन, आप इसको फ्लिप कर सकते हो। यहां हमें 18 लेना है, डायरेक्शन 2 में जाता हूं, अप टू नेक्स्ट कर लेते हैं। सी ये देख लीजिए हमारा अप टू नेक्स्ट हो चुका। बस इतना ही करना है इसमें, बाकी का काम हम बाद में कर लेंगे। ये देख लो, सी इतना काम हो गया।
नेक्स्ट स्टेप क्या है, सो देखिए ये जो होल दिख रहा है उसका डायमेंशन यहाँ है, ठीक है। तो इसको अंदर वाले को अभी हम बाद में कट करेंगे क्योंकि अंदर से हॉलो है, वो काम बाद में करेंगे, पहले इसको कर लेते हैं। तो आप फ्रंट प्लेन ले सकते हैं, स्केच में चले जाइए और ये जो प्लेन है उसको हम हाइड कर देते हैं थोड़ा। और आप चाहो तो यहाँ पर एक सर्कल ले सकते हो, बट अच्छा रहेगा कि हम एक सेंटर लाइन पहले ले लें, उसके बाद हम सर्कल बनाएं, ठीक है। इस तरह से ले लिए और यहाँ हमें एक सर्कल लेना है, कितने का, सी ये देखो 10 डायमीटर है और अंदर का होल 6 का है। तो पहले तो आप 10 डाल दो, बाद में देखेंगे, होल का काम बाद में। और इसकी टोटल हाइट कितनी है सेंटर से, ये देख लीजिए 64 है, मतलब यहां से, या तो आप चाहो तो यहां पर भी सेंटर लाइन डाल सकते हो, लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं थी, है ना, बट आपको समझाने के लिए मैं ये डाल रहा हूं, ठीक है। राइट क्लिक करके ऐसा, तो यहां आपको 64 डालनी है ताकि क्लियर हो जाए आपको। 64 ये हो गया हमारा फिनिश। अब इसको हमें एक्सट्रूड करना है कितने में, ये देख लीजिए टोटल 52 लिया गया है, टोटल 52। तो आप यहां पर 52 डाल दो और मिड प्लेन कर दो इस तरह से, then okay, ये बन गया। एक और काम करना है, सी यहां पर आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सो देखिए ये बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, ये जो मैंने प्लेन लिया था ना, इस पे जाके स्केच करना होगा। एक सर्कल ले लेते हैं, डायमीटर इसका 12 है, कुछ इस तरह से स्केप करेंगे, इसको सेलेक्ट करो, इसको सेलेक्ट करो, वर्टिकली अलाइन कर दो। और इसकी देखिए सेंटर से हाइट कितनी है, 23, मतलब आपको यहां से 23 डालनी है। Okay finish. अब जरा गौर से देखिए, इसको हमें एक्सट्रूजन करना है इस साइड में, कितना करना है, तो जरा गौर से देखो, ये मेरा 32 है, टोटल 32, मतलब सेंटर से 16 और यहां से ये 8, 16 और 8 कितना हो गया 24, 24 डाल दो, ये हमारा हो गया। ओके सी, अब इतना काम होने के बाद कटआउट करने का टाइम आ चुका है। कटआउट में सबसे पहला काम हम इसके अंदर से स्वीप कट करने वाले हैं, ठीक है। चलिए फिर, तो सबसे पहले आप स्वीप वाला ये खोलो, इसको सेलेक्ट करो और यहां से आपको स्वीप कट लेना है। अभी आप देख पा रहे होंगे ये है 32 का टोटल, ठीक है। तो हम लोगों को यहां पर भी 32 दिख रहा है, तो सर्कुलर में जाके आपको 32 करना होगा। ये देखिए अंदर का कट हो जाएगा, नथिंग टू वरी।
ये हो गया फर्स्ट कट। दूसरा कट क्या है, सो देखिए यहां पर आप देख रहे होंगे M39, ये हमारा टोटल 44 है। मतलब आप इसको सेलेक्ट कीजिए, स्केच में जाइए और यहां हम लोगों को एक 39 का लेना है और बड़े वाले को हम प्रोजेक्ट कर लेंगे, ठीक है, इसको हम प्रोजेक्ट कर लेंगे, then okay. आप यहां पर देख रहे होंगे इसका जो शार्पनेस है वो, मतलब इसका आर्क स्मूथनेस है वो काफ़ी कम दिख रहा है, तो यहां से आप कर सकते हो, ठीक। Options, document properties, image quality, ये आप यहाँ के आसपास रख लो और इसको भी बढ़ा दो, ओके। तो थोड़ा सा ये शार्पनेस हो जाती है, बट नथिंग टू वरी। आप इसको 39 कर दो, ठीक है, 39। ये पोर्शन हमें कट करनी है, ओके, कट कर देंगे, एक्सट्रूडेड कट। अंदर कितना जाना है हम लोगों को, तो आप देख सकते हो ये रहा 8 का, तो आपको यहाँ 8 डालना होगा, सी एंड then okay. ये हमारा वो कट हो गया। ये क्या आ रहा है, खैर जाने दो, कोई बात नहीं। <clears throat> एक और कट यहां पर दिया गया है, ये वाला कट बताता हूं ये कैसा है। सो उससे पहले हम लोगों को यहां पर एक होल लेना होगा, ठीक है। ये होल का क्या साइज है यहां आपको पता चलेगा। ये देखिए G116, G116, समझे, ये लेना होगा हम लोगों को। कैसे, सो देखिए स्टैंडर्ड लेना है यहां पे, तो आपको इस फेस को पहले सेलेक्ट कर लेना है, होल विजार्ड। जी मतलब क्या है, ये ब्रिटिश स्टैंडर्ड होल्स होते हैं, ठीक है। आप अगर गूगल में सर्च मारेंगे तो मिल जाएगा, लेकिन हम लोगों को सॉलिडवर्क्स पहले से दिया हुआ है तो हमको उतना पापड़ नहीं बेलना है। तो यहाँ से आप ये स्टैंडर्ड होल ले सकते हो टैपिंग, और यहाँ आपको BIS लेना है, BIS, BSI है ना, ब्रिटिश स्टैंडर्ड। तो यहाँ आपको वैसा ही मिलेगा जैसा आप चाहते हो। 1 सेकेंड, ये BSI ले लिया। आप यहाँ से टैपिंग होल ले सकते हो, स्ट्रेट टैपिंग होल। ये देखिए स्ट्रेट पाइप टैप्ड होल, ठीक है। तो ये पाइप ही है ना, तो इस वजह से आपको स्ट्रेट पाइप टैप्ड होल लेना पड़ेगा। और यहां आपको देखिए सब स्टैंडर्ड दिया हुआ है, तो यहां कौन सा स्टैंडर्ड लेना है हम लोगों को, ये देखिए G1/16, तो G1/16 ये पहला वाला ही है, ओके। अब जरा गौर से देखिए इसका टोटल डेप्थ ये 7 का है, ठीक है, और ये टिप एंगल 60 दिया हुआ है, ठीक। चलिए मैं बताता हूं, ये डायमीटर हमें कुछ नहीं करना, ये 60 डालना होगा।
और ये जो लेना है वो 7 लेना है। ओके, और इसकी थ्रेडिंग भी आप अपने हिसाब से 7 का ही रख लो। हमने कॉस्मेटिक थ्रेड को ऑन किया है, डिटेल थ्रेड डाल सकते हो बट कोई ज़रूरत नहीं है। कॉस्मेटिक थ्रेड ले लिया। ये पूरा स्टैंडर्ड डायमेंशंस मैंने ऐड कर दिया। यहाँ पर आपको BSI लेना है, स्ट्रेट पाइप टैप्ड होल को सिलेक्ट करना है और G 1/16 का ले लेना है। अब यहाँ पोजीशन में जाइए आप और यहाँ आपको क्लिक कर देना है, नो प्रॉब्लम। सी सेंटर में आपको क्लिक कर लेना है, ओके, एंड then okay कर दीजिए। अब आप अगर देखेंगे ये पोर्शन तो अंदर चला गया है ना, तो ये हमें कट करना होगा। कैसे कट करना होगा वो मैं आपको बताता हूं। और यहां पर जरा आप सेक्शन करके चेक कर लो कि ये हमारा प्रॉपरली हुआ है कि नहीं। तो एक काम तो हो गया हमारा, ये वाला तो हो गया है, बट यहां से एक और पाइप हमें लेना है, वो हम थोड़ी देर में लेने वाले हैं। सी अभी एक बार और चेक करना है तो आप कर लीजिए बाबा, पूरा डायमेंशन हमारा सही है कि नहीं। स्टैंडर्ड G 1/16 ये सब तो रहने दो। ये जो दिया गया है tip angle 60 degree, end condition 7 का है, थ्रेडिंग भी 7 का है, बस इतना ही तो लेना है, कोई इशू नहीं। ओके, और आपका अगर मन करे तो सेक्शन लेके काम कीजिए। अब देखिए हमें क्या करना है, तो यहां से लेकर के पूरा यहां तक हमें कटिंग करना है। ये देख लो यहां से यहां तक। फिर यहां पर G 1/8 का होल लेना है, वो भी हम लेंगे, दिखाता हूं सब एक एक करके करते जा रहे हैं हम लोग। अब चलिए ये छोटा वाला होल ले लेते हैं हम लोग, ये आर पार जाएगा। तो अगेन हम लोग क्या करते हैं, इस फेस को सेलेक्ट करेंगे और होल विजार्ड में जाते हैं। यहां सिंपल वाला होल लेते हैं और यहां आपको NC metric ले लेना है और इधर आपको 3 mm का ले लेना है। ओके, बाकी और कुछ नहीं चाहिए। आप चाहो तो यहां से अप टू नेक्स्ट कर सकते हो, है ना, बाकी कुछ नहीं। पोजीशन यहीं सेंटर पे हम ले लेते हैं, find out the centre point, ये रहा centre point, then okay. See ये देखो एक झटके में हमारा यहां से यहां तक हो चुका है, फिनिश। अब एक और काम कर लेना है हम लोगों को, ये जो मटेरियल है वो कट करना पड़ेगा। इसका जो रेडियस दिया हुआ है ये यहां पर आपको मिल जाएगा। ये देखो रेडियस 4 दिया हुआ है, ठीक है, तो नथिंग टू वरी, हम करके बताते हैं आपको। इसको सेलेक्ट करते हैं, स्केच में जाएंगे, एक सर्कल लेंगे, find out the centre point, यहां आपको रेडियस 4 मतलब डायमीटर 8 लेना है, ये कुछ इस तरह से, ठीक है। Then finish. Then देखिए आपको क्या करना है, सो एक्सट्रूडेड कट करना है, 8 लेना है, काफी है। ये देख लो कुछ इस तरह से हमें कट करना होगा ये वाला पोर्शन, ठीक है। ये हमारा काम हो चुका, ओके गुड।
यहां पर भी देख लो वैसे ही दिया हुआ है, अंदर तक थोड़ा सा गया है। ओके, तो ये कट हो गया। अभी आप इसको सेव कर लीजिए। अब अगला काम यहां हमें कटआउट करना है। सी, ये जो कटआउट है वो करना है। तो अगेन हम लोग क्या करने वाले हैं, फ्रंट प्लेन स्केच और सेंटर लाइन इन्फिनाइट लेंथ। आप यहां से पकड़ के, उप्स थोड़ा सा टेढ़ा हो गया, कोई बात नहीं, हम इसको कर सकते हैं सीधा, ठीक है, ठीक है, ओके। Now अभी हम प्रोफाइल बनाएंगे। ये देख लीजिए पूरा। तो हम लोगों को ज़रा ऊपर से लेना है, यहाँ से हम शुरुआत करेंगे, ऐसा ऐसा, फिर हम ऐसा लेंगे, फिर आप स्ट्रेट चले जाओ, फिर आप ऐसे चले जाओ, और यहाँ से ऐसा एंड then ऐसा। यहाँ पर लगता है बेमतलब का कोइंसिडेंट हो गया, so we don't need that. आप इसको डिलीट कर दो, फालतू का नहीं रखना, नहीं तो फुल्ली डिफाइन होने में आपको तकलीफ देगा, ठीक है। अभी डायमेंशन, तो ये देखिए डिटेल वाई लिखा हुआ है, तो वाई यहाँ पे भी बहुत सारी चीजें हैं, ये आप देख सकते हो। इसका तो 3 दिया हुआ है डायमीटर, मतलब यहाँ से यहाँ तक हम 3 ले लेते हैं। ओके, ये देखो 60 डिग्री का है, मतलब एक साइड हम 30 ले सकते हैं। ओके, और यहाँ तो कुछ दिया नहीं है, है ना, बाकी डिटेल में चेक कर लेते हैं। ये देखो 8 का है, तो हम यहाँ से यहाँ तक 8 ले लेंगे। गुड। और ये देख लीजिए हमारा 60 का है, मतलब आप एक साइड से 30 ले सकते हो। ओके, ये भी 60 का है, ये तो मैंने ले लिया 30 का एक साइड। और अगला क्या है, ये देखो 9 का है, मतलब यहां से वर्टिकल डिस्टेंस इसका 9 रहेगा। एक काम और कर लेना है, ये देखिए ये जो है ना इसका बोर का हाइट जो है इसके 14 के बराबर होगा, इसके बराबर देख लीजिए। तो क्या करेंगे, यहां आपको 14 डाल देना है। ओके, बस फिनिश करेंगे और यहां से revolve cut and then axis of revolution this one and then okay. ये देख लीजिए अंदर का मटेरियल कट गया। सी, हो गया क्लियर, गुड। आप इसको जरा सा ऑन कीजिए, सेव कीजिए, कंट्रोल एस। क्या बाकी रह गया है और अभी ऑलमोस्ट सारी चीज़ें हो चुकी हैं। अभी देखिए यहाँ इस होल को लेना है, ये होल लेना है और ये होल लेना है। ये देख लीजिए, सारे होल्स को हम ले लेते हैं पहले, है ना। यहाँ पर लेते हैं, ये देखिए G 1/8 लिया गया है, इसका डेप्थ वगैरह यहाँ पर दिया गया है। सेंटर से नीचे 26, टिप एंगल 120 का ले लेते हैं, ठीक है। चलिए, तो नथिंग टू वरी, ये टॉप प्लेन हम आराम से ले सकते हैं। टॉप प्लेन से हमें इस होल को लेना है, नथिंग टू वरी। सेलेक्ट करेंगे पहले प्लेन को, होल विजार्ड, क्योंकि ब्रिटिश लिया है तो आपको यहाँ पे जाना होगा और आपको यहाँ से BSI लेना पड़ेगा और यहाँ से स्ट्रेट पाइप टेप्ड होल लेना पड़ेगा और G 1/8 लेना पड़ेगा, ठीक है। ये रहेगा G 1/8। अब यहां से आपको पूरा डिटेल्स डालना है। अप टू नेक्स्ट नहीं चाहिए, एंड कंडीशन आपको ब्लाइंड रखना है और ये भी ब्लाइंड रखना है, समझे। चलिए, तो टोटल हमने प्लेन से लिया है, तो प्लेन से देख लीजिए इसका टोटल हाइट 26 है, तो आपको यहां जो लेना है वो 26 डालना है। टिप एंगल 120 का होता है, आपको पता है, इसको आप एक बार ऑफ कीजिए फिर ऑन कीजिए, तो यहां आपको 120 का ले लेना है और थ्रेडिंग भी हम 26 का ही डाल देंगे। और यहां पोजीशन, अब पोजीशन में देखिए ये टॉप से लिया गया है, सी इसके सेंटर में है बिल्कुल, तो हम लोगों को एग्जैक्टली इसके सेंटर में होल डाल देना है। ओके, हो गया। अब आप इसको सेक्शन करके चेक कीजिए, ये देख लो। अगर आपको डिटेल थ्रेडिंग चाहिए तो ले सकते हो, बट फिलहाल हमने कॉस्मेटिक लिया हुआ है, ये चाहिए था हमें। तो आपको स्टैंडर्ड ब्रिटिश स्टैंडर्ड होल लेने के लिए कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, हमारे सॉलिडवर्क्स में सब कुछ दिया हुआ है, ठीक है। सी सेव कर लेते हैं, ओके, कमाल का है, ठीक। आगे बढ़ेंगे हम लोग, ऑलमोस्ट हो चुका है। अभी होल और लेना है हम लोगों को, ये होल हो गया, ये होल हो गया, ये होल हो गया, और कौन सा होल लेना है? यहां पर देखिए ये M6 का लेना है, ये वाला, तो कोई इशू नहीं। मैंने इस फेस को सेलेक्ट किया, होल विजार्ड M6 मतलब मैट्रिक वाला लेना है, नो प्रॉब्लम। हमें यहां से NC matric लेना है M6, इधर से आप M6 into 1 का ले सकते हो। बाकी मैं यहां से आपको अप टू नेक्स्ट कर देता हूं, ठीक है। पोजीशन यहां तो दिख नहीं रहा हम लोगों को, थोड़ा सा हिडन करना होगा। ओके अच्छा, ये तो हो गया है। अभी आप इसको पकड़ के जरा ऐसे कर लो, सी ये देखो अप टू नेक्स्ट तक आ गया, सी यहां पर भी आ गया। अब इधर की बात करते हैं, यहां पे हम लोगों को कोई स्टैंडर्ड होल नहीं लेना है, ओनली 6 लेना है। तो आप डायरेक्ट इसको सेलेक्ट कीजिए, होल विजार्ड, इसमें जाते हैं, ओनली 6, आप चाहो तो यहां से भी ले सकते हो, अप टू नेक्स्ट, और यहां आपको थ्रू ऑल करना होगा, सी कुछ इस तरह से ये। ओके, थ्रू ऑल का करने का फायदा ये देख लो, आर पार हो गया, कंट्रोल एस। और क्या है भाई, और ज्यादा कुछ नहीं, बस हम लोगों को ये जो दिख रहा है ये होल ये लेना है। नीचे देख लीजिए जरा, 4 holes of M4 equispaced on PC, PC मतलब पिच सर्कल, और डायमीटर दिया हुआ है 76, मतलब क्या, इसको हाइड करते थोड़ा, इस फेस को सेलेक्ट करेंगे, होल विजार्ड, या स्टैंडर्ड लेते हैं, NC matric M4, यहां आपको M4 ले लेते हैं, ये कोई इशू नहीं। थ्रू ऑल के बजाय हम अप टू नेक्स्ट लेंगे, सब कुछ up to next and then position. यहां पे मैंने इसको रख दिया। I think ये हमारा टिप एंगल भी है, तो मैं जरा इधर जाके चेक कर लेता हूं। अप टू नेक्स्ट नहीं चाहिए हम लोगों को, यहां पर लगता है डायमेंशन दिया हुआ है, C8 का दिया हुआ है, है ना, हमें इसके हिसाब से काम करना होगा 8 का, तो अप टू नेक्स्ट हमें नहीं चाहिए, 8 लेता हूं। ओके ठीक है, ओके पोजीशन मैंने तो डाल दिया, एक सर्कल ले लेता हूं, यहां से आपको यहां तक एंड 76 लेना है, ये रहेगा मेरा 76। स्केप करेंगे, इसको सेलेक्ट कीजिए, फिर इसको वर्टिकली अलाइन कर दीजिए, ठीक है, finish. Okay now pattern, circular pattern, direction में हम लोग इसको लेंगे, 4 है यहां पर देख लो 4। ओके कंट्रोल एस, सेक्शन करके चेक कर लेते हैं। ओके सी बराबर आ गया सब कुछ। तो ये हमारा मटेरियल ऐड कर लिए, मटेरियल रिमूव कर लिए। It's time to apply fillets. Now what, कहां कहां पर कितना कितना फिलेट्स है वो हमें जरा देखना पड़ेगा, ठीक। तो चलिए यहीं से हम लोग स्टार्ट करेंगे। ये देखो बाहर वाला हमारा 10 का है, आप इसको ऑफ भी कर सकते हो। यहाँ से मैंने 10 लिया, बाहर वाले को 10 डाल दिया, ठीक है। ओके नहीं तो एक साथ भी हम लोग ले सकते थे। अगर हम इसको सेक्शन कर देते हैं, यहाँ पर जाता हूँ, इसको लिया और बाहर के साथ साथ हम अंदर वाले को भी सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ मल्टी रेडियस फिलेट लूंगा। अंदर वाला कितना हो जाएगा, ये देखिए 80 है और अंदर वाला है 68, मतलब 12, एक साइड 6 हो जाएगा। तो आपको अंदर वाला 6 लेना पड़ेगा, यहाँ आपको 6 लेना है। ओके, ये देख लो प्रॉपर आ गया। बाहर वाला मैंने 10 लिया, अंदर वाला मैंने 6 लिया। और यहां पर देखो 4 लिया गया है, सी इधर हम 4 का लेते हैं। ओके, और कहीं और दिया है क्या 4? देखिए ये इसके बराबर ही मुझे यहां लग रहा है और यहां लग रहा है, तो हम यहां पर डाल देते हैं, ठीक है ना। ऐसे तो दिया नहीं है बट हम डाल देते हैं क्योंकि यहां फिलेट हमें दिख रहा है। ये लिया 4, और कहां पर है 4? इधर है, मतलब दिखाते हैं आपको कहां डालना है। सो मैं जरा सेक्शन को ऑफ कर देता हूं, इसको ऑफ कर दिया और फिर हम 4 का लेते हैं। जैसे कहां कहां पर लेना है मैं यहां पर भी डाल देता हूं, ये रहा। फिर आप चाहो तो इस फेस में ले लो, इस फेस में ले लो। ये कुछ ज़्यादा ही दिख रहा है लगता है कि नहीं, तो मैं इसको डिसलेक्ट कर देता हूँ, राइट क्लिक करके डिलीट, यहाँ पर इसको भी डिलीट, इसको हम बाद में लेंगे फिर। चलिए इतना काम तो कर लेता हूँ मैं, अंदर का काम हो गया। <clears throat> और कहाँ पर डालना है, यहाँ पर थोड़ा कम ले लेते हैं, 2 का ले लेते हैं। चलो ऐसे दिया नहीं है यहाँ पे कितना है, सो तो हम अपने मर्जी का ले लेते हैं, ठीक है। इधर से मैंने लिया, यस यस, ये ले रहा है क्या? नहीं ले रहा है। 1 mm डालूँ क्या? ये 1 mm में हमारा प्रॉपरली ले रहा है, ठीक है। दिया नहीं है, नहीं तो मैं क्या करता। ये हमारा हो गया और यहाँ से मैं इस फेस को भी ले ही लेता हूँ। सी इस तरह से ले लिया। ओके, तो जितना बैठ जाए उसको बिठा दो। ये देख लो हमारा काम हो चुका है इतना, ठीक है। और कहाँ पर है बॉस, आप देखेंगे तो यहाँ पर थोड़ा चैम्फर लिया गया है सी, और थ्रेडिंग भी है, तो थ्रेडिंग का काम हम करेंगे बट पहले फिलेट वाला निपटा लेते हैं। हाँ, और यहाँ पर भी थोड़ा सा फिलेट दिया हुआ है और यहाँ पर भी थोड़ा सा फिलेट दिया हुआ है, तो यहाँ तो पता नहीं कितना दिया है, एक का ले लेते हैं, चलो 1 mm, और हम इस एज को सेलेक्ट कर लेंगे। ओके, फिर इस एज को हम सेलेक्ट करते हैं और ये वाला लेते हैं ताकि ऑपोजिट वाला भी हमारा सिर्फ आ जाए। और ये सब क्यों आ गया, ये सब नहीं होना चाहिए था। राइट क्लिक करके क्लियर सिलेक्शन, एक ही चाहिए हम लोगों को, इधर वाला और इधर वाला, ठीक है। उधर का काम हम बाद में कर लेंगे, देखेंगे ज़रूरत होगी तो करेंगे। ओके, ये देख लीजिए। और कहाँ पर हमारा काम है, इधर हट गया क्या जी? 1 सेकेंड, इसको भी हम ले लेते हैं। यहाँ ये लिया, एडिट में जाते हैं, इधर से हम इसको ले लेते हैं, ठीक है। Finally done. और यहाँ पर भी देखिए ज़रा गौर से, ये देख लो, यहाँ पर भी फिलेट लिया गया है, बट कितना दिया गया है पता नहीं। तो कहाँ पर, ये देखो 3 का है, तो ये 3 का हम बाद में लेंगे। ये लेता हूँ 3 mm, इसको हमें 3 mm लेना है। सी, ये देख लो हमारा 3 mm का है। बाकी और कुछ है क्या इधर, नहीं दिख रहा। <clears throat> अब यहां पर देखते हैं जरा सा, यहां पर कितने का है, ये देख लो 2 mm का है। यहां पर कितना है पता नहीं, तो 3 mm ले लेते हैं। अब जरा हम इसको सेक्शन कर लेते हैं, then okay, और ये मैं 3 mm का लेता हूं, या तो 4 चाहिए यहाँ तो 4 ले लेते हैं। और ऊपर वाला 2 है, मैं इसको भी सेलेक्ट कर लूँगा और यहाँ पर जाता हूँ, ये मैं 2 ले लेता हूँ, ऊपर वाला 2, नीचे वाला 3 कर देता हूँ, 4 नहीं चाहिए मुझे, ठीक है। ये देख लो आ गया। और मुझे तो नहीं लग रहा इसमें कुछ बाकी है सो, ठीक है, बट थ्रेडिंग रह गया है सिर्फ, सेव कर लेता है। यहाँ से हम लोगों को बस एक थ्रेडिंग ले लेनी है। अभी देखिए यहाँ पर थ्रेडिंग दिया हुआ है, थ्रेडिंग से पहले हम लोग यहाँ चैम्फर कर देते हैं। चैम्फर तो पता नहीं कितना है सो, बट हम चैम्फर डाल देते हैं, 2 × 45 का चैम्फर ले के चेक करते हैं, सही आया तो ठीक है, ओके। चलो ऐसा हो गया। Now apply threading. Threading कौन सा लेना है, तो यहां आपको पता चलेगा। सी ये देखो G3/4 major diameter इतना कुछ दिया हुआ, ठीक है, तो नथिंग टू वरी। और यहां पर भी M39 का लिया गया है, तो हम यहां पर पहले ले लेते हैं। ये लिया मैंने थ्रेड, और यहां से M39 का लेना है। ये M39 यहाँ से आप ले सकते हो, जो भी पिच रखना है आप रख लीजिए। M39 × 2 का पिच ले लिया मैंने और मैंने इसको सेलेक्ट किया।
जैसा लगता है आप ले सकते हैं। और मैं यहाँ ऑफसेट को ऑन करता हूँ, पिच 2 का है, मैं यहाँ से 2 mm ले लूँगा और यहाँ इसको फ्लिप करूँगा और इसका डेप्थ जो है वो 8 का है, मैं 8 ले लेता हूँ, ठीक है। और कट लिया है तो यहाँ आपको मिरर अंदर लेना पड़ेगा। ओके, ये हमारा इधर का थ्रेडिंग हो गया, डिटेल थ्रेडिंग। आप चाहते तो कॉस्मेटिक भी ले सकते थे। सेव कर लेते हैं। और अगला क्या है, यहां पर भी हम लोगों को एक थ्रेडिंग डालनी है। कितने का स्टैंडर्ड, कितना लेना है, G3/4 का, नथिंग टू वरी। यहां पे जाता हूं, यहां पर हम लोगों को <clears throat> मैट्रिक के बजाय आप इधर तो दिख नहीं रहा हम लोगों को, यहाँ पर हम लोगों को मेजर डायमीटर, अच्छा ठीक है, यहाँ पर कितना है 26, तो M26 का हम लोग ले सकते हैं, ठीक है ना। तो M26 का हम ले लेंगे। इधर हम M24 के बाद M26 तो होता नहीं शायद ना, M27 आ रहा है हमारा। अच्छा ठीक है, ये भी ऑलमोस्ट M27 के बराबर ही है क्योंकि 26.441 है यहाँ पर। नहीं तो हम लोगों को गूगल में सर्च मारना पड़ेगा, इसका स्टैंडर्ड mm में कितना आता है उसके हिसाब से हमें लेना पड़ेगा। यहाँ तो होल दिया हुआ है ब्रिटिश स्टैंडर्ड का, बट थ्रेडिंग नहीं दिया हुआ है, ठीक है। तो खैर ठीक है, नो इशू, हम M27 का ले लेते हैं। ओके, ये मैंने ले लिया और मैंने इसको सेलेक्ट किया, ठीक है। जो लगता है आप ले लो यहाँ से, और यहाँ आपको कट में मिरर कर देना है और यहाँ हम लोगों को थोड़ा ऑफसेट लेना है और यहाँ से 2 mm का मैंने इधर कर दिया और थोड़ा सा मैं इसको 10 के आसपास या 11 के आसपास ले लेता हूँ, 12 भी कर देंगे चलेगा, नो इश्यू। ओके, तो यहाँ पर भी आपका एक थ्रेडिंग बनके तैयार है। सी, तो ये हमारा कार्बोरेटर बॉडी बनके हो गया तैयार। ओके, दिख रहा है, ये सिंपल था, देखने में लगता है टफ, लेकिन कुछ टफ होता नहीं है। मैं थोड़ा थोड़ा फिलेट हर जगह पर डाल देता हूँ, जैसे कि मैं इस फेस को ले रहा हूँ, है ना, इसको ले रहा हूँ, जहाँ जहाँ छोटा छोटा मोटा बचता है उन सबको मैं डाल देता हूँ, ठीक है। ये ले लो, फिर आप चाहो तो यहाँ से भी ले लो, ओके, फिर आप इधर भी ले लो और फिर आप इधर भी ले सकते हो, यहाँ पर भी लेना है तो ले लीजिए, सी इस तरह से। ओके, यहाँ से मैंने ले लिया, फिर यहाँ पर भी ले लिया, एंड then okay. सी, तो ये रहा हमारा कार्बोरेटर बॉडी। I hope ये आपको समझ में आ गया होगा। मैंने बहुत स्लो स्लो लिया है, है ना, आपको दिक्कत नहीं आनी चाहिए। चलो फिर मिलेंगे अगले सेशन में अगले ट्यूटोरियल के साथ। Bye bye, good day, take care.